नमस्कार, प्रभासाक्षी.कॉम के हेल्थ चैनल पर आप सभी का स्वागत है। आज की इस भागती दौड़ती ज़िंदगी में लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति बेपरवाह होते जा रहे हैं। खाना खाने का कोई टाइम नहीं है और हम जो खाना खाते हैं उसकी गुणवत्ता पर भी बहुत सवाल उठते हैं, क्योंकि बाज़ार में जो चीज़ हम लेकर आ रहे हैं वह नकली है या असली, इसकी जांच करना भी बहुत मुश्किल काम हो जाता है। और आप देख रहे हैं कि जो बच्चे हैं वो बिल्कुल जब छोटे होते हैं तभी से जंक फूड खा खा के वो मोटे हो जा रहे हैं, जिससे वो उनके स्वास्थ्य के प्रति भी समस्या देश में बढ़ती जा रही है। हम न्यू इंडिया की बात करते हैं, लेकिन वो न्यू इंडिया हेल्दी इंडिया भी होना चाहिए और उसके लिए हम सभी को अपने स्वास्थ्य के प्रति जागरूक होना पड़ेगा। आज ऐसा युवा हम नहीं चाहेंगे जो कि अपने 18 साल या 20 साल की ज़िंदगी से ही गोलियों पर अपना जीवन गुजारे। इस प्रयास में आज हम हैं यहाँ पे ग्रीन पार्क के Adiva Hospital में और हमारे साथ हैं डाइटिशियन अनीका बग्गा जी। आइए जानते हैं उनसे कुछ सवालों के जवाब। आपका बहुत बहुत स्वागत है प्रभासाक्षी.कॉम पर अनिका जी।
हाँ जी, थैंक यू जी।
जी अनिका जी, एक जो समस्या सबसे बड़ी देखने में आती है कि लोग अपने स्वास्थ्य के प्रति वैसे तो जागरूक तो हैं, लेकिन क्या है कि बेपरवाह हैं। और मतलब एक जैसे कि अभी आपसे चर्चा भी हो रही थी, लोग चाहते हैं कि हम खाना खाना छोड़ दें तो हम थोड़ा फिट रहेंगे, या फिर अपने जो मील्स हैं वो स्किप कर देते हैं अपने वर्क प्रेशर की वजह से। तो इस पर आपका क्या मत है?
एक्चुअली टेक्नोलॉजी ने हमें बहुत एडवांस तो कर दिया है, बट क्या सही है क्या गलत है उसमें हम डिफरेंस नहीं कर सकते। सो, हमें सबसे पहले ये जानना है कि क्या ये सही बात है कि खाना छोड़ने से वज़न कम होता है? नहीं, ये सबसे गलत धारणा है। खाना छोड़ने से वज़न नहीं होता, खाना सही खाने से वज़न कम होता है। अगर आप नियमित तौर पर अपने सारे न्यूट्रिएंट्स आप बराबर ले रहे हैं, रेगुलर एक्सरसाइज कर रहे हैं, स्ट्रेस फ्री लाइफ रख रहे हैं, तो आपका ना वज़न कभी बढ़ेगा और इनफैक्ट आपको वज़न लूज़ करने में भी काफ़ी हेल्प करेगा। सो, आप कोशिश कीजिए कि दिन में छः से सात बार ये अपना मील पैटर्न रखिए, ठीक है। ब्रेकफास्ट कभी स्किप मत कीजिएगा, ठीक है। ब्रेकफास्ट पे बहुत ध्यान दीजिए, कोशिश करें क्योंकि आपका दिन का टाइम है, रात को अगर आपने आठ नौ बजे आपने डिनर किया है, मॉर्निंग आठ बजे आप ब्रेकफास्ट कर रहे हैं, मतलब आपने बारह घंटे अपना भूखा रखा अपने आप को।
हम्म, हम्म,
आपको हार्ट के लिए खाने की ज़रूरत है, लंग्स के लिए खाने के लिए, हम सो भी रहे हैं तो लेकिन हमारी बॉडी तो चल रही है, तो उन सब चीज़ों के लिए हमें खाने की ज़रूरत है।
हम्म,
खाना छोड़ना इज़ नॉट अ सोल्यूशन कि आपका वेट लॉस होगा। आप कोशिश कीजिए कि आप बेटर ऑप्शन सिलेक्ट कीजिए। अगर आपने एक दाल खानी है, आप स्प्राउट सैलड खाइए, ठीक है। अगर आपने उसमें रोटी लेनी है तो आप कोशिश कर सकते हैं कि आप बाजरे के बीज की रोटी कीजिए, मल्टीग्रेन लीजिए, ताकि आपको बाकी मल्टीविटामिन्स और न्यूट्रिएंट्स भी मिल सके भरपूर मात्रा में।
जी। जी जी जी।
और ये जो एक लोग लोगों की धारणा बनती जा रही है कि जो आपने जैसे कहा कि आप दाल खाना है तो उसके बजाय आप स्प्राउट्स खा सकते हैं, लेकिन लोग ना सप्लीमेंट्स यूज़ करने लग गए हैं।
सप्लीमेंट्स देखिए, कोई ना कोई नुकसान तो होगा ही। सबसे पहले हमारी बॉडी को फूड्स की आदत होती है, बचपन से सबसे पहली चीज़ हमने खाई है।
हम्म,
हमारी बॉडी की अडेप्टेबिलिटी फूड्स के लिए ज़रूरी होती है। अगर आप अच्छी मात्रा में खाना खा रहे हैं, सब कुछ बराबर खा रहे हैं, तो आपको सप्लीमेंट्स की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी, पहली चीज़ ये।
जी जी।
दूसरी चीज़ ये, सप्लीमेंट्स आर्टिफिशियल्स होते हैं। अगर वो नेचुरल फूड से भी एक्सट्रैक्ट किए गए हैं फिर भी केमिकल प्रोसेसिंग है, आप अननेसेसरी केमिकल क्यों खाना चाहते हैं?
हम्म, जी
थर्ड चीज़, उसके साइड इफ़ेक्ट्स भी हो सकते हैं।
जी जी।
अगर आप कोई Fat लूज़ करने के लिए भी कर रहे हैं, अगर आपकी बॉडी ने रिएक्ट नहीं किया या रिएक्शन देती है तो आप Fat गेन भी कर सकते हैं।
हम्म हम्म
So it is not necessary कि सप्लीमेंट्स आपको बेटर रिजल्ट्स ही देंगे।
जी जी।
दूसरी चीज़ ये है कि सप्लीमेंट्स लोग बिना किसी गाइडेंस के खाते हैं, सो उससे आपकी बॉडी में टॉक्सिसिटी हो सकती है। टॉक्सिसिटी से कहने का मतलब कि आपकी ज़रूरत से ज़्यादा मात्रा में आपने सप्लीमेंट्स लिए हैं, वो कहीं ना कहीं आपकी बॉडी को साइड इफेक्ट ज़रूर शो करेगा।
हम्म जरूर करेगा। अगर हम तीस से पैंतीस वर्ष के जो चाहे वो महिला की बात करें पुरुष की बात करें, तो अपने को कैसे फिट रख सकते हैं, उनको अपने डाइट में क्या शामिल करना चाहिए?
सबसे पहले डाइट को आप इतना बड़ा हवा मत लेके चलिए, ये आपका रोज़ का खाना है। जैसे आप गाड़ी में पेट्रोल डालते हैं, रोज़ आपने अपनी बॉडी में ही फ्यूल डालना है।
हम्म
सो आप अपने डाइट को बहुत सिंपल रखिए। सुबह उठिए, एक ग्लास गर्म पानी पीजिए, अपने आप को फ्रेश लीजिए, अपने आप को प्रिपेयर कीजिए कि हाँ मैंने नाश्ते में क्या खाना है। एक्साइटेड रहिए, खुश रहिए कि एक मैं अपने लिए बॉडी में कुछ अच्छा डाल रहा हूँ।
हम्म
उसको आप सिंपल रखिए। अगर आप सुबह उठ के रोटी सब्जी खाते, बिल्कुल खाइए, रोटी सब्जी में कोई हार्म नहीं है। सुबह उठ के आपको दलिया खाना, आप वो खाइए, लेकिन अपने आप को प्रिपेयर कीजिए, प्लान कीजिए, खुश रहिए उस खाने को, तभी आपका ब्रेकफास्ट होगा।
हम्म
उसके बाद अगर आप काम पे जाते हैं, अपने आप को काम में इतना व्यस्त मत कीजिए कि आप चीज़ें भूल जाएं। आप ये स्टार्ट करेंगे, आप देखेंगे आपकी वर्क प्रोडक्टिविटी बढ़ रही है, आपका कॉन्सेंट्रेशन लेवल बढ़ रहा है, आप ज़्यादा अच्छी तरह से परफॉर्म कर रहे हैं, आप लोगों से ज़्यादा अच्छी तरह से डील कर रहे हैं।
हम्म
Then comes your lunch time. Lunch time में आप कोशिश कीजिए ईजी टू कैरी चीज़ें रखिए अपने लिए।
हम्म
आप ब्रेकफास्ट की ही चीज़ें रिपीट कर सकते हैं कि आपको टाइम भी बचेगा मॉर्निंग में एंड आपको न्यूट्रिशन भी मिलेगा। अगर आप किसी मीटिंग में हैं, जैसे बॉसेस होते हैं, दे से दैट कि हम लोग मीटिंग में हम खाना स्किप कर रहे हैं, नहीं, आप अपने क्लाइंट को भी इन्वॉल्व कीजिए अपने खाने की एक्टिविटी में।
हम्म
एक तो आपका रिलेशनशिप भी डेवलप होगा, वो भी हेल्दी रहेंगे, आप भी हेल्दी रहेंगे एंड वर्क प्रोडक्टिविटी बिल्कुल बढ़ेगी।
हम्म हम्म जी।
शाम के टाइम पे आप ईजी चाय की जगह पे एक छाछ ले ली, लस्सी ले ली, नारियल पानी ले लिया, ये इजीली अवेलेबल आपके ऑफिस के प्रेमिसेस के बाहर ये चीज़ें मिल जाती हैं।
हम्म।
आपने जैसे अभी कहा चाय की जगह छाछ ले लीजिए, तो अगर मैं सामान्य की बात करूँ तो दिन में कई लोग होते हैं कि जो पाँच छः चाय या कॉफ़ी ही उनकी चलती रहती है, तो दिन में अगर हम चाय कॉफ़ी की बात करें तो ये कितना लेना चाहिए?
दिन में मेरे हिसाब से ज़्यादा से ज़्यादा दो कप्स टी के सफिशेंट होते हैं। आपके एक कप चाय में कम से कम कैफीन की मात्रा 30 मिलीग्राम के हिसाब से होती है। वहीं अगर आप एक कप कॉफ़ी लेते हैं, आपको 300 मिलीग्राम का कैफीन लगता है।
हम्म, जी।
आपको इमीडिएट डोज तो मिल जाता है एनर्जी के लिए, बट लॉन्ग ड्यूरेशन के लिए अच्छा नहीं है।
हम्म, हम्म,
आप लेथार्जिक फील करेंगे एक से डेढ़ घंटे के बाद, उसके बाद आप फिर कहेंगे एक और कप चाय चाहिए, डेढ़ से घंटे बाद फिर कहेंगे एक और कप चाय या कॉफ़ी चाहिए।
हम्म, हम्म,
वो आप अपनी बॉडी को एंटी न्यूट्रिएंट्स दे रहे हैं। एंटी न्यूट्रिएंट्स का मतलब ये है कि आपकी जो बॉडी में अच्छे पौष्टिक तत्व है मिल्क को, वो आपकी बॉडी में अब्जॉर्ब होने नहीं देंगे।
हम्म,
ठीक है, जैसे हम लोग सोचते हैं कि हमने चाय ले ली और मिल्क के न्यूट्रिएंट्स मिल गए, नहीं, आपका कैल्शियम की अब्जॉर्प्शन हिंडर हो जाती है, रुक जाती है जैसे ही आप कैफीन या टैनिन आप चीज़ें लेते हैं।
हम्म, हम्म।
सो आप कोशिश कीजिए कि वो चीज़ें लें जो आपको कैल्शियम की मात्रा भी दे। अगर और आपने मिल्क अपनी मील स्किप नहीं की है, अच्छी तरह से खाना खा रहे हैं, तो आपको कैफीन या टैनिन या टी या कॉफ़ी, अगर हम आसान शब्दों में, उसकी मात्रा महसूस ही नहीं होगी।
जो दूध वाली चाय छोड़ देते हैं उसको ब्लैक टी पसंद करते हैं या खाली ब्लैक कॉफ़ी या ग्रीन टी उसको विकल्प के रूप में आजमा लेते हैं, तो ये सही है?
ब्लैक टी एंड कॉफ़ी का सेम इफेक्ट है। In fact green tea better option है। ग्रीन टी में अच्छी मात्रा में एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, कैटेकिन्स नाम के एक अच्छे एंटीऑक्सीडेंट की मात्रा होती है जो आपको एनर्जाइज भी रखते हैं एंड उसमें कोई कैफीन और टैनिन नहीं है, आपको कोई साइड इफेक्ट्स नहीं होगा, कोई हैबिट डेवलप नहीं होगी, कोई एडिक्शन डेवलप नहीं होगी। एंड एक वे से एक वार्म वाटर है जो आपकी बॉडी को क्लीन करेगा, साइड बाय साइड डिटॉक्सीफाई करेगा, आपकी किडनी को हेल्प करेगा आपकी बॉडी को साफ रखने में।
साफ रखिएगा। और चाय से अगर जुड़ी हम चीनी की बात करें तो लोगों का में बड़ा भ्रम रहता है कि मुझे ये वाइट शुगर लेनी चाहिए, ब्राउन शुगर लेनी चाहिए या शुगर फ्री लेनी चाहिए, तो इसको लेकर बड़ी भ्रांतियाँ हैं।
वाइट शुगर कीजिए, ब्राउन शुगर कीजिए, चीनी तो चीनी है।
जी।
ठीक है, सबसे ज़्यादा हानिकारक ये बात है डायबिटिक पेशेंट्स के लिए, जो ये सोचते हैं कि हमने चीनी तो छोड़ दी लेकिन ब्राउन शुगर ले।
जी। हम्म।
नहीं, सबसे गलत बात ये है कि आप चीनी लें, गुड़ लें, जैम लें, जेली, मिठाई, शहद, जो भी नाम दें, चीनी चीनी होती है, उतनी कैलोरिक्स उसी में होंगी और वही साइड इफ़ेक्ट्स देंगी जो एक चीनी देती है डायबिटिक पेशेंट्स के लिए।
जी।
फ़र्क ये हो सकता है कि कम केमिकल प्रोसेसिंग यूज़ हो, बट इससे ये मतलब नहीं है कि उसमें कोई न्यूट्रिएंट्स बढ़ जाते हैं या उसमें कैलोरीज कम हो जाती है। आपका एक चम्मच चीनी आपको कम से कम 20 किलो कैलोरीज देगा एंड सबसे ज़्यादा वो एकदम से आपकी बॉडी को शॉक देता है, which is bad for the diabetic patients.
hmm hmm हम्म।
अगर आप वेट लॉस में हैं, अगर आप डायबिटिक हैं, अगर आप प्रिकॉशंस ले रहे हैं, so please avoid all sorts of sugar.
Even sugar free.
शुगर फ्री देखिए एक केमिकल कंपाउंड है। शुगर फ्री में हम लोग उसके side effect long term duration में होते हैं।
अच्छा।
हम ज़्यादा से ज़्यादा टू टैबलेट्स या वन टीस्पून से ज़्यादा रिकमेंड नहीं करते per day. Long term duration जो टेन इयर्स फिफ्टीन इयर्स से कंटिन्यूसली यूज़ कर रहे हैं शुगर फ्री, रिसर्च में ये देखा गया है कि उनको जॉइंट प्रॉब्लम्स, डेंटल कैविटीज़ जैसी प्रॉब्लम्स हो रही हैं। कई लोगों को जो लोग वेट लॉस के लिए शुगर फ्री यूज़ कर रहे हैं उनकी बॉडीज़ में हार्मोनल रेजिस्टेंस भी हो रही है।
अच्छा।
सो टेन टू फिफ्टीन ईयर्स के बाद they are gaining weight and weight loss नहीं हो रहा। सो रीज़न यही पाया गया they were using excessive amount of sugar free.
हम्म,
पानी को छोड़ के आपकी हर चीज़ में कैलोरीज है।
हम्म। और इसको एक ऑयल्स की बात करें तो एक अब आजकल हम देखते हैं, कहीं भी देख रहे हैं तो होता है कि भाई ऑलिव ऑयल के बिना मतलब स्वास्थ्य बन ही नहीं सकता है, तो इसको ये इस भ्रांति पर आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, मेरा मानना ये है ऑयल्स बहुत अच्छे दोस्त हैं हमारे, हमारे ब्रेन्स के लिए अच्छे हैं, हमारी स्किन के लिए अच्छे हैं, हमारे ऑर्गन्स की कुशनिंग के लिए अच्छे हैं।
जी।
और एक ऑयल पे डिपेंड करना कि हमें न्यूट्रिएंट्स नहीं मिलेंगे। हर ऑयल के अपने कोई ना कोई फ़ायदे होते हैं। आप बादाम खाइए, आप अखरोट खाइए, आपको ज़रूर फ़ायदा मिलेगा। ऑलिव ऑयल पे डिपेंड करना बिल्कुल नेसेसरी नहीं है। हमारे पास मस्टर्ड ऑयल है, कनोला ऑयल है, राइस ब्रान ऑयल। कोशिश कीजिए जितनी वैरायटी ऑफ ऑयल्स यूज़ करेंगे आपको हर ऑयल का अपना कोई ना कोई बेनिफिट ज़रूर मिलेगा।
जी।
ऑलिव ऑयल पे डिपेंड होना मतलब हमें एक तरह का ही न्यूट्रिएंट मिल रहा है, बाकी न्यूट्रिएंट्स को हम लोग अवॉइड कर रहे हैं।
हम्म।
दूसरी सबसे बात यह है कि ऑलिव ऑयल लोग यूज़ करते हैं बहुत गलत तरीके से।
हम्म।
लोग सिर्फ एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल को यूज़ कर रहे हैं, कुकिंग के लिए भी, नॉर्मल सैलड्स में भी डाल रहे हैं, हर तरह से यूज़ कर रहे हैं। वो सबसे गलत बात है।
हम्म।
एक टेम्परेचर रेंज होता है जिसके बाद ऑलिव ऑयल के भी न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाते हैं।
हम्म।
जैसे ही एक्स्ट्रा वर्जिन ऑयल को हमने गर्म किया उसके न्यूट्रिएंट्स ख़त्म हो जाएंगे। वो सिर्फ और सिर्फ आपके सैलड्स के लिए यूज़ होता है।
हम्म।
जब भी बाजार जा रहे हैं, ऑलिव ऑयल यूज़ कर रहे हैं, तो आप देखिए कि कौन सा ऑलिव ऑयल आपकी ज़रूरत को पूरा करता है। अगर आप कुकिंग के लिए यूज़ कर रहे हैं तो ऑलिव ऑयल के साथ मिक्स्ड होता है पोमेस ऑयल, कितनी मात्रा में मिक्स्ड है वो कुकिंग के लिए यूज़ कीजिए, ना कि एक ही प्रकार के ऑलिव ऑयल को हर चीज़ में यूज़ कीजिए।
हम्म। वजन अगर किसी को घटाना है तो उसको अपने, आपने जैसा कि कहा कि वो मील्स स्किप नहीं करे, तो ऐसे और क्या उपाय हैं कि जिससे वजन कम से कम कम हो?
सबसे पहले वज़न बढ़ाने में अगर टाइम लगा है तो वज़न घटाने में भी टाइम लगेगा। ये बात हमें अच्छी तरह मान के चलने दी। कोई छड़ी नहीं है कि आपका वज़न कम हो जाएगा, कोई कुछ नहीं। सबसे पहले आप ये जानिए, एक डायटिशियन से मिलिए, वो आपका बैठ के ये जानेगा कि आप 24 घंटे में कितना खाना खाते हैं, क्या आप ज़रूरत से ज़्यादा खाना खा रहे हैं या आप ज़रूरत से कम खाना खा रहे हैं।
हम्म,
वो बहुत मैटर करता है कि आपका वज़न क्यों बढ़ रहा है। दूसरी, आपको कोई डिजीज़ तो नहीं है जैसे थायराइड है या हार्मोनल प्रॉब्लम्स है या स्ट्रेस लाइफ है जिसकी वजह से आपका वज़न बढ़ रहा है। आपका डायटिशियन बैठेगा, आपके रूटीन के हिसाब से वो आपको बेटर फूड गाइड्स ऑप्शन करेगा।
हम्म।
एंड सबसे मेजर बात, एक्सरसाइज या कोई फॉर्म ऑफ फिजिकल एक्टिविटी बहुत नेसेसरी है। मैं ये नहीं कहती आप जिम जाइए, बट अगर आप घर का काम भी कर रहे हैं, हम बहुत डिपेंडेंट हो गए हैं दूसरे लोगों पे। आप अपनी कार पार्क कीजिए अपने ऑफिस या काम करने की जगह से आधा किलोमीटर दूर, ताकि आप आधा मील वॉक करके जाएं, आपका टाइम भी बचेगा, आपकी एक्सरसाइज भी हो रही है।
वॉक करके जाएँ जी।
जो घर पे रहने वाली महिला है वो अपना घर का पूरा काम कीजिए, झाड़ू लगाइए, बर्तन धोइए, पोछा लगाइए, ये ऐसी एक्टिविटीज़ आप करते रहेंगे। खाना तो हमने डाल दिया, बट अगर हमने चक्की नहीं चलाई तो कोई भी आपका वेट लॉस नहीं करा सकेगा।
हम्म। तभी ये जो गैस वैस की जो दिक्कतें होती हैं इसी सबसे होती हैं।
बिल्कुल, बिल्कुल। गैस की दिक्कत बहुत और वजहों से भी होती है। एक एज बहुत बड़ा फैक्टर है कि आपकी बॉडी एंजाइम्स कम प्रोड्यूस या केमिकल्स कम प्रोड्यूस करना स्टार्ट कर देता है, जो कि डाइजेशन में थोड़ा सा प्रॉब्लम करता है। उसके लिए आसान उपाय हैं, जैसे कुछ दालें हैं जो गैस क्रिएट करती हैं, राजमा, चने, छोले, लोबिया, आप इन्हें स्प्राउट्स करके खा सकते हैं। बारह घंटे इन्हें अच्छी तरह से सोक कीजिए ताकि केमिकल चेंजेस हो सके, ईजी टू डाइजेस्ट रहे, या आप फर्मेंटेशन का बहुत इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे आपने चने की दाल खानी है, आप उसका बेसन का चीला बना लीजिए, ढोकला बना लीजिए, या उड़द की दाल है तो आप उसे डोसा बना सकते हैं, उत्पम में यूज़ कर सकते हैं, तो आपको प्रोटीन की मात्रा उतनी मिलेगी एंड आपको गैस भी नहीं करेगा।
हम्म। और
दूसरी मेजर वजह है रात के टाइम पे अगर आप खाने के बाद इमीडिएटली सो जाते हैं, आपका डाइजेशन इनकम्प्लीट रह जाता है, जिसकी वजह से भी आपको गैस्ट्रिक प्रॉब्लम्स है। थर्ड मेजर रीज़न यही है, जो लोग फंसे हुए हैं इस जाल में कि खाना स्किप करने से हमें वेट लॉस होगा, उन लोगों को भी गैस की प्रॉब्लम्स आनी स्टार्ट हो जाती हैं।
हो जाती है। और इसमें ये अरहर की दाल भी शामिल होती है?
हाँ जी, बिल्कुल, आप उन्हें भी स्प्राउट करके, फर्मेंट करके, अच्छी तरह से प्री सोक करके आप बिल्कुल यूज़ कर सकते हैं उसे।
जी। और एक और भ्रांति है कि मैं या तो दूध पी लूँ तो उससे मेरा वज़न बढ़ जाएगा और या चीज़ ले लूँ तो उसको भी लोग स्किप करते हैं।
ये बहुत बुरी धारणा हम लोगों के बचपन से ही शुरू हो गई थी कि एक स्लाइस चीज़ लीजिए और एक ग्लास दूध के बराबर है। ये बिल्कुल गलत बात है। बच्चों को हम खिलाते हैं चीज़ की मोटा भी रहेगा, ताकत भी रहेगी, नहीं। सबसे पहली चीज़ ये है, चीज़ जो है आजकल मार्केट में प्रोसेस चीज़ है, ये एक concentrated cheap quality of milk से बनाकर एक्सपैंड करके बनाए जाते हैं। तो सबसे पहली चीज़ तो वो बराबर नहीं हुए। अगर हम अच्छी क्वालिटी का चीज़ भी है, फिर भी आप देखिए एक ग्लास दूध में कम से कम डेढ़ सौ किलो कैलोरीज हुई, आठ ग्राम प्रोटीन हुआ। वहीं एक चालीस ग्राम के चीज़ स्लाइस में सिर्फ सत्तर किलो कैलोरी हुई और सात ग्राम प्रोटीन हुआ।
जी जी।
प्लस इसमें Fat की मात्रा ज़्यादा होगी आपके दूध से।
लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चों के लिए इंटरेस्टिंग बने, आप उसमें नेचुरल फ्रूट कलरिंग्स डाल सकते हैं, शरबत डाल दिए, उनके फेवरेट फ्रूट्स डाल दिए, स्ट्रॉबेरीज, मैंगो, बनाना, ताकि और कलरफुल हो गया। या फिर आप उनके लिए डिजर्ट बना सकते हैं, खीर बना ली, कस्टर्ड बना लिया, कॉर्नफ्लेक्स डाल दिया। सो बहुत इंटरेस्टिंग वे से हम अपने बच्चों को खिला सकते हैं। ज़रूरी नहीं है कि हम चीज़ स्लाइसेस पे ही डिपेंड हों।
डिपेंड करें। एक मेरा आखिरी सवाल ये होगा कि जो आपके पास भी आते होंगे बच्चे ऐसे जो बच, आजकल देखते हैं कि बिल्कुल दो तीन साल के बच्चे इतने मोटे हो जा रहे हैं और आगे चल के वो समस्या बढ़ती जाती है, तो इसको कैसे दूर किया जा सकता है समस्या?
सबसे बड़ी बात है कि पेरेंट्स अपने बच्चों को बहुत बिगाड़ते हैं। आई विल नॉट से बच्चे बच्चे होते हैं, उन्हें नहीं पता है क्या खाना है क्या नहीं खाना है। ये पेरेंट्स की मिसगाइडेंस है कि हम अपने बच्चे को खिलाएं, खूब खिलाएं, मोटा हो, तंदुरुस्त हो तभी अच्छा। नहीं, ऐसी बात नहीं है। आप अपने बच्चे का भी ध्यान दीजिए, कोशिश कीजिए कि वो हर वैरायटी का खाना खाए, सिर्फ और सिर्फ एक प्रोडक्ट पर डिपेंड ना रहे। आप उन्हें वेजिटेबल्स इंट्रोड्यूस कीजिए, हर चीज़ इंट्रोड्यूस कीजिए। दूसरी बात, आपको बहुत ध्यान रखना है कि अगर आपका बच्चा प्ले स्कूल में जा रहा है, उनके फ्रेंड्स क्या ला रहे हैं टिफ़िन में। अगर आपका बच्चा एक पराठा लेके जाता है बट उसके फ्रेंड्स मैगी ला रहे हैं, उसका अट्रैक्शन ज़रूर मैगी की तरफ में होगा। तो उस बच्चे के पेरेंट्स को भी आप काउंसिल कीजिए कि आप अपने बच्चे को अच्छा खिलाइए, एक अच्छा एनवायरनमेंट डेवलप कीजिए ताकि आपका बच्चा भी अगर प्ले स्कूल में भी जा रहा है तो एक अच्छा हेल्दी ऑप्शन या अच्छी हैबिट्स फॉर्मेशन हो। दूसरा, कोशिश कीजिए कि आप अपने बच्चे को किसी ना किसी एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व कीजिए। Rather than making them sit TV के सामने बिठा के खिलाने से अच्छा ये है कि आप उन्हें ये कह सकते हैं कि आप वो दीवार को टच करके आइए, then you will get a extra meal. So वो एक तरह से इन एक्टिविटीज़ इन्वॉल्व रहेगी।
हम्म, हम्म। जी जी।
आप भी इसी तरह से फिजिकली फिट रहेंगे।
हम्म,
या आप अपने बच्चे को कोशिश कर सकते हैं साथ में ले जाएं, अगर कोई बाजार से शॉपिंग करनी है, कुछ करना है, किसी ना किसी एक्टिविटी से वो आपके साथ जुड़े भी रहेंगे, खाने की तरफ उनको अच्छी नॉलेज रहेगी, हेल्दी हैबिट्स उनकी फॉर्मेशन होगी कि अच्छा ये वैरायटी भी होती है। तो ये सब चीज़ें आप इन्वॉल्व कीजिए, which will be very good कि उनका वेट लॉस हो, हेल्प हो। अगर आपका बच्चा एक्सेसिवली ओबीस है, आप ज़रूर एक पीडियाट्रिशियन से भी कंसल्ट कीजिए, फाइंड कीजिए कि उसकी अंडरलाइन प्रॉब्लम्स भी क्या है।
हम्म, हम्म।
सेकेंड, अगर आप है, आप उसे स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़ में भी ज़रूर डालिए।
जरूर। बहुत बहुत धन्यवाद अनिका जी आपका। तो ये थी डाइटिशियन अनीका बग्गा जी हमारे साथ, और आज इन्होंने बताया बहुत बेहतरीन तरीके से कि किस तरह जब इंडिया फिट रहेगा तभी न्यू इंडिया बनेगा।